Hello everyone, welcome to my channel logic pathshala. तो आज की इस video में हम करने वाले हैं past perfect tense के बारे में। तो लास्ट वीडियोस में हमने प्रेजेंट के tenses सारे कंप्लीट कर लिए हैं, उसकी हमने एक्सरसाइज भी करी है, पास्ट इंडेफिनिट और पास्ट कॉन्टिन्यूस भी कर लिया है। अगर आपने वो वीडियोस नहीं देखी हो तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी लिंक मिल जाएगा और आप मेरे चैनल को सर्च करें logic pathshala नाम से, आपको इस तरीके का आइकन नजर आएगा, उस आइकन पे जाएं, आप प्लेलिस्ट ओपन करें। इंग्लिश से अलावा भी बहुत सारे सब्जेक्ट्स हैं, इनके वीडियोस आप वहां पे देख सकते हैं। करंट की सीरीज भी चल रही है, जीके की सीरीज भी चल रही है, वो भी आप देख सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं past perfect tense. तो जिनको भी tenses में प्रॉब्लम है वो कंफ्यूजन आज दूर हो जाएगा, क्योंकि हम बिल्कुल basic level से tenses को पढ़ रहे हैं। अगर आपको tenses नहीं आते तो कोई जरूर कोई टेंशन लेने की बात नहीं है, आप बस video को अच्छे से पूरा देखें एक बार समझ के। तो देखिए, सबसे पहले कोई भी टेंस करने के पहले हमें उस टेंस की पहचान पता होनी चाहिए कि अगर आपके सामने वाक्य लिखा है तो आप कैसे पहचानोगे कि ये कौन सा टेंस है। सबकी पहचान अलग-अलग है तो कोई कंफ्यूजन नहीं होगा अगर आपको पता है तो। दूसरा, उस टेंस का स्ट्रक्चर आपको पता होना चाहिए कि इस टेंस में क्या आपको हेल्पिंग वर्ब लगानी है, क्या आप मेन वर्ब का कौन सा फॉर्म यूज करोगे, ये पता होना चाहिए। इन दो चीजें अगर आपको पता है, ये दो चीजें, तो कोई टेंस कभी जिंदगी में गलत नहीं होगा। तो अगर बात करें past perfect tense की, तो इस टेंस की पहचान जो होती है वो होती है चुका था, चुकी थी और चुके थे, या फिर वाक्य के अंत में या था, या थी और ये थे, ये शब्द भी आ सकते हैं। तो ये ज-, सारे जो शब्द बताए हैं ये वाक्य के अंत में आएंगे, यानी सेंटेंस के लास्ट में आएंगे। तो अगर ऐसे कोई शब्द आपको दिख रहे हैं सेंटेंस के लास्ट में तो आपका वो टेंस है past perfect tense है। अब इस टेंस का स्ट्रक्चर किस तरीके से हम बनाएंगे, देखिए टेंस बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि इस टेंस में मैं आपको कुछ खास बात भी बताऊंगी, लेकिन वो अभी थोड़ी देर बाद में बताऊंगी, पहले नॉर्मल चीजें जान लीजिए। इसका स्ट्रक्चर होता है सब्जेक्ट प्लस हैड। इसको ध्यान रखें कि हेल्पिंग वर्ब यहाँ पर हैड यूज होती है। सब्जेक्ट कोई सा भी हो, चाहे सब्जेक्ट सिंगुलर हो, चाहे सब्जेक्ट आपका प्लूरल हो, कुछ भी हो, आपको ऑलवेज हैड का यूज करना है हेल्पिंग वर्ब में। नेक्स्ट, जो वर्ब की फॉर्म यूज होती है वो थर्ड फॉर्म यूज होती है। जैसे प्ले है तो प्लेड यूज करना है, आपका राइट है तो रिटर्न यूज करना है, यानी आपको वर्ब की फॉर्म जरूर याद होनी चाहिए, उसके बिना tenses नहीं हो पाएंगे। तो वर्ब की हमें थर्ड फॉर्म यूज करनी है, लास्ट में आप ऑब्जेक्ट यूज करोगे। ये बिल्कुल सिंपल सेंटेंस का स्ट्रक्चर है जब आपका एक वाक्य पूरा दिया हो सेंटेंस में। एग्जाम्पल देखिए मैं आपको बता देती हूँ, वह गाना गा चुकी थी। तो आप लास्ट में देख सकते हैं सेंटेंस की पहचान दे रखी है, चुकी थी।
तो ये सेंटेंस परफेक्ट हो गया पास्ट पास्ट में है तो देखिए चूँकि थी आएगा, अगर मान लीजिए प्रेजेंट परफेक्ट होता तो चूँकि है आता तो ये दोनों में आपको अंतर समझना है, ये प्रेजेंट में आएगा और ये था, थी, थे, ये सब पास्ट में आएगा। अब लड़की की बात हो रही है तो शी हर किसी के साथ हैड यूज करना है। गाने की होती है सिंग सिंग फ़र्स्ट फॉर्म होती है, लेकिन हमें यूज करनी है थर्ड फॉर्म तो थर्ड फॉर्म होती है संग, सिंग सैंग संग, ऐसे फॉर्म होती है। एंड क्या गाना गाती है? वह गाना तो sing sung a song, she had sung a song. इस तरीके से आप नॉर्मल सेंटेंस को बना सकते हो। एक और सेंटेंस देख लीजिए क्या है हमारे पास, हमने कमरे का किराया दे दिया था, तो लास्ट में क्या आ रहा है? या था, दे दिया में क्या आता है? या था। तो सेंटेंस का स्ट्रक्चर मतलब पहचान हमने पता कर ली। अब क्या आ जाएगा? वी, उसके बाद हैड, क्योंकि मैंने अभी आपको बताया है कि कोई सा भी सेंटेंस हो, चाहे वो कोई सा भी आपका सब्जेक्ट हो, चाहे वो सिंगुलर हो एंड चाहे वो प्लूरल हो, आपका क्या आना आना है, आपका हमेशा एंड हमेशा आना है हैड आना है। तो ये आपको ध्यान में रखना है। उसके बाद हमने किराया दे दिया था, तो देने की यानी अपने किराया चुकाने को कहते हैं पे कहते हैं, तो हम क्या उसकी थर्ड फॉर्म यूज करेंगे? पेड। वी हैड पेड, हमने किराया दिया था द रेंट ऑफ रूम, या रूम कह दीजिए, होम कह दीजिए, कमरा है तो रूम भी हो सकता है, होम भी हो सकता है। तो we had paid the rent of room. ये आपका सेंटेंस तब है जब आपका एक सिंपल एक वाक्य में दिया हो सेंटेंस पूरा। लेकिन यहाँ पे कुछ एक्स्ट्रा चीजें भी होती हैं, वो क्या एक बार और देख लीजिए क्या है। देखिए ये तो ये पार्ट बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इसे प्लीज थोड़ा सा ना फोकस करके जरूर समझें इस चीज को क्या है ये। देखिए जब भूतकाल में एक के बाद एक दो कार्य समाप्त होते हैं, यानी एक कार्य पहले आप क्या पढ़ रहे थे सेंटेंस में सिर्फ एक ही कार्य चल रहा था, अगर कोई गाना गा रहा है तो सिर्फ गाना ही गा रहा है, कमरे का किराया दिया तो एक ही काम हुआ। लेकिन अगर आपके सेंटेंस में दो वाक्य आ जाएं, यानी एक वाक्य भी है और दूसरा वाक्य भी है, तो उनको कैसे करोगे? तो देखिए कोई ना कोई काम एक दूसरे से पहले समाप्त हुआ होगा जरूर, यानी आपके अगर सेंटेंस में दो वाक्य हैं तो एक वाक्य पहले खत्म हुआ होगा, एक वाक्य बाद में हुआ होगा, ऐसा तो हुआ होगा ना। तो उसमें कैसे बनाना है? तो देखिए जो कार्य पहले समाप्त होता है उसे बनाते हैं हम past perfect tense में, ठीक है, और जो कार्य बाद में समाप्त होता है उसे बनाते हैं पास्ट इंडेफिनिट में। अगर ये चीजें याद हैं तो ऑलवेज सेंटेंस सही रहेगा कि कार्य पहले होने वाले को परफेक्ट, देखिए प से पहले और प से परफेक्ट, इस तरीके से मैंने भी याद कर रखा है, आप भी याद कर सकते हैं कि प से पहले यानी पहले जो कार्य होगा उसे परफेक्ट टेंस में बनाना है और बाद में जो कार्य होगा वो इंडेफिनिट में बनेगा, लेकिन पास्ट इंडेफिनिट में बनेगा। ठीक है, मैं आपको एग्जाम्पल से बना बता देती हूँ, बहुत ईजी तरीके से एग्जाम्पल से क्या हो जाएगा यहाँ पे क्लियर हो जाएगा। जैसे एग्जाम्पल देखिए है, मेरे स्टेशन पहुँचने से पहले गाड़ी छूट चुकी थी। तो यहाँ पे दो सेंटेंस है, एक तो मेरे स्टेशन पहुँचने से पहले यानी आप स्टेशन गए, और दूसरा सेंटेंस है गाड़ी छूट गई थी यानी जो ट्रेन है वो चली गई थी।
तो आप पहले आए थे स्टेशन पे या गाड़ी चली गई थी, तो इसका मतलब छूटी थी, तो इसका मतलब गाड़ी जो है यानी वो जो ट्रेन है वो पहले चली गई थी। तो पहले चली गई थी तो जो काम पहले हुआ है उसे हमें किसमें बनाना है, परफेक्ट में बनाना है। इसका मतलब हमें ये जो बाद वाला सेंटेंस है ये परफेक्ट में बनाना है और ये जो पहला वाला सेंटेंस है ये इंडेफिनिट में बनाना है। बस इस तरीके से समझना है सेंटेंस में। तो गाड़ी छूट चुकी थी यानी द ट्रेन, गाड़ी के लिए हमारा ट्रेन है यहाँ पे, कोई कार वार नहीं है, ठीक है। द ट्रेन, उसके बाद हैड लगाएँगे और छूटने को लेफ्ट कहते हैं, तो left, the train had left. उसके बाद पहले, आपके सेंटेंस में हमेशा या तो पहले होगा या फिर बाद में होगा। तो अगर पहले है तो बिफोर लगा दीजिए, बिफोर। उसके बाद सेकंड सेंटेंस शुरू करिए, मेरे स्टेशन पहुँचने से, यानी बिफोर के बाद आ जाएगा आई। इसे बनाना है पास्ट इंडेफिनिट में, तो मैंने आपको बताया था पास्ट इंडेफिनिट में सेकंड फॉर्म यूज होती है। तो I reach, पहुँचने को रीच कहते हैं, तो रीच्ड आ जाएगा। Before I reach the station, यानी स्टेशन पहुँचने से पहले। तो ये ध्यान रखना है, गाड़ी पहले चली गई थी, आप बाद में पहुँचे हो इसलिए आपकी गाड़ी छूट गई। तो जो चीज पहले हुई तो हमने सेंटेंस को क्या बना दिया, परफेक्ट में बना दिया। उसके बाद पहले या बाद में आपके सेंटेंस में ये दो शब्द जरूर आएँगे, तो बिफोर या आफ्टर, इसमें से आपको लगाना होगा। तो बिफोर आ गया, फिर I reach the station, second sentence को हमने इंडेफिनिट में बना दिया। एक और सेंटेंस इसी तरीके का देख लीजिए, इसमें क्या है, पुलिस के आने से पहले चोर भाग गया था। तो एक सेंटेंस में हमारे पास ये है कि पुलिस आई और एक सेंटेंस हमारे पास ये है कि चोर भाग गया था। तो दो सेंटेंस यहाँ पे दे रखे हैं इस वाले पूरे टेंस में, सेंटेंस में। तो इन दोनों में से पहले कौन सी घटना हुई होगी, पहले चोर भाग गया था या पहले पुलिस आई थी? तो देखिए पुलिस के आने से पहले, यानी पुलिस आई ही नहीं थी, इतने चोर क्या था, भाग गया था। तो चोर हमारा जो है वो पहले कार्य हुआ है, तो इसे हम बनाएँगे परफेक्ट में और पुलिस वाले सेंटेंस को बनाएँगे इंडेफिनिट में, क्योंकि हमें ये वाला सेंटेंस बनाना है past perfect में। तो इसकी इंग्लिश हो जाएगी द थीफ, चोर को हम क्या कहते हैं, थीफ कहते हैं। उसके बाद हमें हैड लगाना है क्योंकि हमें इसे परफेक्ट में बनाना है। भाग गया था यानी रन, रन की तीनों फॉर्म रन ही होती है, मतलब सेकेंड फॉर्म रैन होती है लेकिन थर्ड फॉर्म फिर से रन हो जाती है। उसके बाद अवे, अब पहले आया है तो बिफोर, फिर मैंने आपको बोला था कि जो सेकंड सेंटेंस होता है यानी जो बाद में सेंटेंस समाप्त होता है उसे इंडेफिनिट में बनाते हैं। तो ये वाला सेंटेंस जो है वो बाद में समाप्त हुआ था, तो बिफोर, उसके बाद क्या आ जाएगा द पुलिस. अब आया था, आने की होती है कम, लेकिन हमें इंडेफिनिट में सेकंड फॉर्म यूज करनी है तो हम यहाँ पे यूज करेंगे came. The thief had run away before the police came, कि भाई पुलिस के आने से पहले जो चोर था वो भाग गया था। तो बहुत इजी है, लेकिन जो मैंने आपको रूल बनाया कि पहले समाप्त होने वाला सेंटेंस परफेक्ट और बाद में समाप्त होने वाला सेंटेंस इंडेफिनिट, बस ये याद रखना है।
अब इस सेंटेंस को थोड़ा सा अगर मैं और इजी बनाना चाहूँ आप सभी के लिए थोड़ा सा और ज्यादा, तो देखिए नोट आप ध्यान रख सकते हैं। यदि वाक्य में पहले या पूर्व आया हो, जो अभी जैसे सेंटेंस बनाए थे, तो हमें क्या करना होता है, हमेशा जो वाक्य का अंतिम खंड होता है यानी जो लास्ट में सेंटेंस होता है वो परफेक्ट में बनता है और जो पहले वाला सेंटेंस है वो इंडेफिनिट में बनता है। क्योंकि अभी हमने बनाया ना पहले वाले सेंटेंस में, हमेशा हमने जो पहले के बाद जो सेंटेंस लिखा था उसे पहले बनाया, तो जो पहले बनेगा वो परफेक्ट में बनेगा और जो बाद में बनेगा वो इंडेफिनिट में बनेगा, ठीक है। और यदि वाक्य में बाद या पश्चात आया हो, यानी इसकी इंग्लिश होती है आफ्टर, अगर सेंटेंस में इस तरीके का बाद पश्चात जिसकी इंग्लिश आप आफ्टर लगाओगे तो आपको क्या करना होगा, अंतिम खंड की अंग्रेजी पहले लिखते हैं, यानी जो लास्ट वाला खंड है उसकी इंग्लिश आप पहले ही लिखोगे, लेकिन वहां पे लिखोगे किसमें, पास्ट इंडेफिनिट में, क्योंकि वो सेंटेंस आपका बाद में हुआ है इसलिए वो पास्ट इंडेफिनिट में बन रहा है। और आफ्टर के बाद पहले खंड की अंग्रेजी लिखेंगे जो बनाएंगे हम पास्ट परफेक्ट में। दोनों बस ऑपोजिट है एक दूसरे के, एक याद रख लेना, दूसरा एज इट इज याद हो जाएगा, बस उल्टा करना है। कैसे करना है देखिए, एक याद रखना, पहले आप बिफोर का याद रखो कि बिफोर है तो जो लास्ट वाला खंड है, खंड का मतलब सेंटेंस के दो खंड है ना आपके, तो लास्ट वाला खंड है उसे पहले लिखोगे, पास्ट परफेक्ट में बनाओगे, और पहले वाले खंड को बाद में लिखोगे, पास्ट इंडेफिनिट में बनाओगे। लेकिन अगर आफ्टर वाला सेंटेंस आएगा तो जो लास्ट वाला खंड है जिसे आप परफेक्ट में बना रहे थे उसे किस में बनाओगे, इंडेफिनिट में बनाओगे, और जिसे पहले वाले खंड को इंडेफिनिट में बना रहे थे उसे किस में बना दोगे, परफेक्ट में बना दोगे। तो सिर्फ आपको क्या करना है, उल्टा करना है, सिर्फ बस इतना करना है, ठीक है। एक याद करना, दूसरा अपने आप याद हो जाएगा, बस सेंटेंस की प्रैक्टिस जरूर करना। जैसे अब हमको सेंटेंस कर लेते हैं। फर्स्ट हमारे पास क्या है, बादल आने से पहले बारिश हो चुकी थी। तो आप इस तरीके से भी याद रख सकते हैं कि भाई बादल इतने आए ही नहीं थे कि बारिश पहले ही हो गई। इसका मतलब ये वाला सेंटेंस पहले हुआ है और जो सेंटेंस पहले हुआ है उसे परफेक्ट में बनाएंगे और जो सेंटेंस बाद में हुआ है उसे इंडेफिनिट में बनाएंगे। या फिर आपने को मैंने अभी नोट में क्या बोला कि अगर आपके सेंटेंस में पहले लिखा होता है तो बाद वाले खंड को हमें स्टार्टिंग में लिखना है, लेकिन किसमें, परफेक्ट में। तो हम इसका इंग्लिश में क्या बनाएंगे भाई, बारिश आने से पहले, यानी इट हैड, देखिए बारिश के लिए कोई हमारे पास सब्जेक्ट नहीं होता, इट यूज करते हैं। इट हैड रेन, रेन्ड हो जाएगा। फिर उसके बाद आएगा बिफोर। फर्स्ट वाला सेंटेंस क्या है, बादल आने से पहले, यानी बादल आना यानी क्या हो जाएगा, बिफोर द क्लाउड। बादल को क्या कहते हैं, द क्लाउड्स केम, यानी हमें इंडेफिनिट में बनाना है तो हम यहाँ पे वर्ब की सेकेंड फॉर्म को यूज कर लेंगे, तो इस तरीके से बन जाएगा। अगला सेंटेंस देखिए क्या है, कमला के गाना गाने के बाद, ये बाद वाला सेंटेंस है, राधा ने स्टेज पर डांस किया था।
ठीक है, तो बाद वाले के लिए हमें जो अंतिम खंड होता है उसे बनाना होता है इंडेफिनिट में, और जो पहले वाला खंड होता है उसे बनाना होता है परफेक्ट में। ये करना है बस। देखिए उल्टा है ना, अंतिम खंड परफेक्ट, तो यहाँ अंतिम खंड इंडेफिनिट, अंतिम स्टार्टिंग वाला खंड जो है वो इंडेफिनिट में बन रहा है, तो यहाँ पे स्टार्टिंग वाला खंड जो है वो परफेक्ट में बन रहा है, बिल्कुल ऑपोजिट है। तो यहाँ पे भी क्या बनाएंगे, राधा ने स्टेज पर डांस किया था उसे इंडेफिनिट में बनाएंगे, तो राधा डांस की क्या हो जाएगी, डांस हो जाएगी, क्योंकि इंडेफिनिट में हमें सेकंड फॉर्म यूज करना है, ऑन द स्टेज। उसके बाद बाद की इंग्लिश होती है आफ्टर, आफ्टर उसके बाद कमला के गाना गाने से, तो कमला इसको हमें परफेक्ट में बनाना है तो यहाँ पे हैड लगाना है और वर्ब की थर्ड फॉर्म का यूज करना है। ये चीजें आपको ध्यान में रखनी पड़ेंगी। Radha danced on the stage after Kamla had sung a song. Next sentence है, वृद्धा के मरने के बाद डॉक्टर नहीं आया था, तो बाद वाला सेंटेंस आ गया, इसका मतलब जो अंतिम वाला खंड है उसे इंडेफिनिट और जो पहले वाला खंड है उसे परफेक्ट। ऐसे करके याद करते रहो, एकदम याद हो जाएगा। तो डॉक्टर नहीं आया था तो हमें इसे इंडेफिनिट में बनाना है, तो द डॉक्टर, अब इंडेफिनिट में डिड नॉट का यूज किया जाता है, नेगेटिव आ गया तो कोई दिक्कत नहीं है, नॉट यूज कर दीजिए। और अगर आपका मान लीजिए सेंटेंस इंट्रोगेटिव है तो स्टार्टिंग में आप जो हेल्पिंग वर्ब यूज करो तो उसको स्टार्टिंग में रख दो तो इंट्रोगेटिव बन जाएगा। The doctor did not come, जब डिड आ जाता है तो वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आती है आफ्टर, उसके बाद क्या लगाना है, वृद्धा के, the doctor did not come after के बाद हमें लगाएंगे आफ्टर द ओल्ड लेडी, इसको हमें बनाना है परफेक्ट में तो हैड और मरने के लिए लगा देंगे गॉन, तो after the old lady had gone, ये इस सेंटेंस का क्या बन जाएगा, इस सेंटेंस की हमारी इंग्लिश बन जाएगी। अगला सेंटेंस देखिए, सूरज निकलने से पहले, पहले आ गया तो ये जो बाद वाला सेंटेंस है इसे बना दो परफेक्ट और पहले वाला सेंटेंस को बना दो इंडेफिनिट में। सिंपल सा है, जैसी सेंटेंस आप इस तरीके से लिख दिया करना ताकि आपको क्या हो जाएगा और भी इजी हो जाएगा। तो क्या लिखाएंगे, वह सोकर नहीं उठा था, तो ही हैड नॉट, सोकर उठने को हम अवेक कहते हैं और अवेक की थर्ड फॉर्म अवेकन होती है। उसके बाद पहले की इंग्लिश आ जाएगी बिफोर, सूरज निकलना यानी बिफोर द सन राइज कहते हैं और राइज की हमें सेकंड फॉर्म यूज करनी है तो क्या आ जाएगा, रोज आ जाएगा। तो बहुत इजी तरीके से सेंटेंसेस को बना सकते हैं, सिर्फ क्या ध्यान रखना है, बाद है तो बाद वाला सेंटेंस इंडेफिनिट, पहले वाला सेंटेंस परफेक्ट, अगर पहले है तो बाद वाला सेंटेंस परफेक्ट और पहले वाला सेंटेंस इंडेफिनिट। इतना याद रखना है, इतने याद रखने से ही सेंटेंस जो है वो सारे बन जाएंगे।
अब देखिए मैं इंट्रोगेटिव में बता देती हूँ, कभी कंफ्यूजन ना हो जाए कि तुम क्या तुम्हारे घर पहुँचने से पहले माधव जी ने खाना बना लिया था। तो पहले है तो पहले का मतलब बाद वाला सेंटेंस परफेक्ट में बनेगा और पहले वाला सेंटेंस इंडेफिनिट में बनेगा, ठीक है। तो अब हमें सेंटेंस स्टार्ट हमें इंट्रोगेटिव से ही करना है, यानी हमारे पास क्या है। तो अगर आप क्या से शुरू के वाक्य होते हैं तो हम हेल्पिंग वर्ब स्टार्टिंग में लगाते हैं। तो परफेक्ट टेंस के लिए हेल्पिंग वर्ब क्या आती है, हैड। तो हमें शुरुआत हैड से करनी है। हैड द मदर कुक्ड, उसके बाद पहले आ जाएगा बिफोर, उसके बाद सेंटेंस तुम्हारे घर पहुँचने से, यानी before had the mother cooked food before you reached at home, ये आ जाएगा। तो आपको सेंटेंस में ऐसा नहीं है कि इस वाले सेंटेंस के साथ क्या लग रहा है तो इसी के साथ ही क्या का बनाओगे, नहीं, जो सेंटेंस पहले आपको लगाना है उसी के साथ आपको हेल्पिंग वर्ब उसी के हिसाब से लगानी है, ठीक है। ये सेंटेंस तो आप खुद बना लोगे, तुमने अपने कपड़े स्वयं क्यों धोए थे, तो सिंपल सेंटेंस है, मैं आपको ये वाला सेंटेंस बना देती हूँ। मेरे जाने के बाद यहाँ कौन आया था, तो बाद में हमें पता है कि लास्ट वाला सेंटेंस इंडेफिनिट में बनता है और पहले वाला सेंटेंस परफेक्ट में बनता है। तो कौन आया था, अब यहाँ पे मैंने आपको बताया है कि अगर हमारे पास सेंटेंस में बीच में प्रश्नवाचक शब्द आ जाए तो उसकी इंग्लिश पहले लगाते हैं, तो कौन को लगा देंगे हम, हु। अब यहाँ पे मैंने आपको बताया था कि इंडेफिनिट में बनाना है, इसका मतलब यहाँ पे हमें डिड लगाना पड़ेगा। हु डिड कम आफ्टर मेरे जाने के, यानी आफ्टर आई हैड गोन। बाद वाले सेंटेंस को हमें किसमें रखना है, परफेक्ट में रखना है, और पहले वाले सेंटेंस को हमें इंडेफिनिट में करना था। तो अगर ये सेंटेंस इंडेफिनिट में बनना है तो इसी की हेल्पिंग वर्ब स्टार्टिंग में लगाओगे। तो डिड आती है इंडेफिनिट में, तो हमने देखिए डिड लगाई है। अगर यहाँ पे हैड वाला सेंटेंस होता तो यहाँ हैड लगता, तो इस चीज का बस ध्यान रखना है। तो प्रेजेंट परफेक्ट टेंस भी हमारा फिनिश हो जाता, फिनिश हो गया। past perfect tense यहाँ पर नेक्स्ट video में हम परफेक्ट कॉन्टिन्यूस टेंस करेंगे। आई होप सो ये जो basic level से tenses की सीरीज शुरू करिए, इससे सभी को फायदा जरूर मिलेगा। देखें video जरूर, एंड कोई डाउट हो तो आप इस कमेंट बॉक्स में मुझे बता सकते हैं। कोई भी अगर सेंटेंस नहीं बन रहा हो तो वो पूछ सकते हैं। नेक्स्ट video में मिलते हैं नए टॉपिक के साथ, अपना नया सेंटेंस करेंगे बिल्कुल basic level से। Thank you and all the best for your success.